कांग्रेस की तीसरी लिस्ट जारी हो चुकी है, जिसमें 40 नामों को शामिल किया है। वहीं हथीन विधानसभा की एक बड़ी खबर आज की इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मोहम्मद उमर और आप देख रहे हैं इस वक्त pal pal media. आपके लिए बता दें कि अब तक कांग्रेस की तरफ से 41 उम्मीदवार मैदान में उतार दिए गए थे। वहीं आपके लिए बता दें कि आज देर रात कांग्रेस की तरफ से तीसरी लिस्ट जारी की गई, जिसमें उन्होंने 40 नामों को शामिल किया था। वहीं अब तक कांग्रेस की तरफ से इक्यासी नाम फाइनल हो चुके हैं और नौ नाम अभी भी बाकी हैं, जिस पर कांग्रेस पार्टी ने अभी तक कोई कैंडिडेट मैदान में नहीं उतारा है। और वहीं आपके लिए बता दें कि आज नामांकन का आखिरी दिन है और कांग्रेस की तरफ से अब तक इक्यासी उम्मीदवार मैदान में उतरे हुए हैं। वहीं आपके लिए बता दें कि हथीन विधानसभा से कांग्रेस पार्टी ने किस पर विश्वास जताया है। आपके लिए बता दें कि इस चीज़ को लेकर आज सारे ही लोग कश्मकश थे, आखिरकार हथीन विधानसभा से कांग्रेस पार्टी किसको टिकट थमा सकती है। वहीं बड़ी खबर अब ये है कि कांग्रेस पार्टी ने हथीन विधानसभा से मोहम्मद इसराइल जो जलेब खां के बेटे हैं उन पर विश्वास जताया और उनको मैदान में उतारा है। ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है। तो दोस्तों, हथीन विधानसभा से मोहम्मद इसराइल को टिकट थमाया गया है। अब देखना ये होगा कि अब तक कांग्रेस की इक्यासी प्रत्याशी घोषित किए हुए हैं, लेकिन नौ नाम है वो कब तक फाइनल होते हैं। जैसे ही उन नौ नामों पर भी मुहर लगेगी और उनको सामने लाया जाएगा तो सबसे पहले वो भी आपको देखने को मिलेंगे pal pal media पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर ज़रूर कीजिएगा। और वहीं आपके लिए बता दें कि हथीन विधानसभा से मोहम्मद इसराइल को टिकट थमाया गया है और कांग्रेस की तरफ से अब तक इक्यासी उम्मीदवार मैदान उतार दिए गए हैं, वहीं नौ उम्मीदवार अभी भी बाकी हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।